हलो हाई नमस्तों दस्तों मैं सुजित मेजुंदार स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में यह फ्रेंड्स यह हमारे पास एक आज यह CPU है और जो कि यह हमारे भाई साब है जो कि स्टूडियो लाइन वाले हैं तो उनका यह सिस्टम है और इसमें जो है हम आज SSD लगा लगाएंगे काफी सलो परफॉर्मेंस कर रहा था उनको परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं मिल पार रहा था तो यह हमारे पर साय हैं और अपना समझ से बता हैं और इसमें हम लगाएंगे SSD वगरा तो जैसे कि देख पा रहे हैं आप यह कुलर मास्टर का CPU है यह तो बह जीवी का दो लगा हुआ है 16 जीवी और प्रोसेसर जो है इसमें लगा हुआ है ठीक है और इसमें जो है पहले हर्डिक्स लगा हुआ था तो आज हम इसको सूपर फास्ट बनाएंगे थोड़ा बहुत फास्ट बनाएंगे प्रफॉर्मेंस इसका अच्छा नहीं आ रहा है तो इसको फास्ट बनाने के लिए क्या क्या करेंगे क्या क्या लगाएंगे तो विडिया में बने रहीएगा फ्रेंट्स नुकसान आपका कुछ भी नहीं है पर हां नालेज और घ्र उर मिलेगा तो इसमें हम लगाएंगे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं यह जो ह है कि मैं आपको दिखाने कोशिश करता हूं यह जो बोर्ड है यहां पर यह देख पा रहे हैं यह nvme का slot बना हुआ socket यह nvme में single cut होता है जैसे कि आप यह देख पा रहे हैं और m.2 में यह double cut होता है तो उसी हिसाब से cut के इसाब से अपना m.2 जो SSD है अपना उसमें भी उसी हिसाब से cut बना हुआ रहेगा तो यह जो है अपना 250 GB का है और यह जो है nvme है और इसमें जो है आप देख पा रहे हैं 35x faster तो यह जो है performance बहुत बहुत बहतरीन कर देगा यह इस system का तो यह जो है nvme है आप यह nvme को अपने laptop मर भी लगा सकते हैं पर laptop में लगाने से पहले आप यह आप confirm कर लिजिएगा कि आपका laptop में जो है nvme का slot बना हुआ है या नहीं है अगर nvme का slot बना होगा तो यह सिंगल कट वाला है और अगर उसमें आप जैसे की मैं आपको बता देता हूं यह m.2 तो m.2 में यह double cut बना हुआ है तो आप यह confirm कर लिजिएगा आपका जो desktop का motherboard है उसमें यह double cut बाला अगर होगा तो आपको m.2 लगाना पड़ेगा और अगर सिंगल कट होगा तो आप nvme लगा सकते हैं तो यह लगाना है और दूसरा जैसा कि मैं आपको बता पा रहा हूं कि इसमें जो है यह operating के लिए 250 GB लगाए जा रहा है तो यह जो क्या होता है यह operating के लिए 250 GB जो है परियाप्त होता है 500 GB लगा सकते हैं लेगिन 500 GB को उतना जर्रक नहीं पड़ता है क्योंकि अपने को operating ही लगाना है क्योंकि operating में ही जो भी system अपना फास्ट चलता है वह operating पर ही चलता है तो operating के लिए अपन नवी में लगा देंगे जो भी अपना software है य और storage के लिए friends आप यूज कर सकते हैं या अधिकतर ये किया जाता है कि NVMe लगाया जाता है ये SSD जो भी लगता है साथ में storage के लिए लगाया जाता है ये harddix ठीक है तो ये harddix जो है ये 4TB का है तो operating के लिए 250GB लगाया जा रहा है और storage के लिए 4TB का harddix इसमें लगाया जा रहा है ताकि जो भी हमारा data है वो हम रखेंगे storage में के लिए harddix में जो भी data है और जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया है कि ये जो है एक studio line का PC है तो editing वगरा video editing वगरा photo editing वगरा सारा होत है तो इसलिए ये जो है 4TB का storage लगा रहे है और आपका अगर उतना यूज नहीं है तो आप इसको कम भी लगा सकते हैं 1TB का लगा सकते हैं 1TB में आपका काम चल जाएगा अगर आपको video editing वाला काम है तो उसके लिए आपको storage थोड़ ज्यादा चाहिए रहता है तो 4TB ल और यह जो है GT 730 इसका model है और यह 4GB का graphic card है DDR3 और इसका मैं आपको दिखा देता हूं यह जो है NVIDIA का इसमें chipset लगा हुआ है G4 GT series ठीक है तो 730 इसमें graphic card लगेगा तो ठीक है जल्दी जल्दी इसको हम assembled कर लेते हैं और इसके बाद मैं आपको चलू करके इसको दिखाता है तो सबसे पहले इसको हम बाहर निकाल लेते हैं इसको भी ओपन कर लेते हैं वाँ देख पा रहे हैं 4TB जैसे कि आप देख पारे हैं 4TB का तो शीबा का यह harddix है surveillance S300 5400 5400 RPM 128 MB buffer ठीक है तो यह जो फ्रेंड्स graphic card इसको भी open कर लेते हैं box को कर देते हैं side वाव देख पार हैं कितना प्यारा सदीक रहा है graphic card और काफी बड़ा से इसमें एक fan लगा हुआ है यह अपना हो गया graphic card तो सारा port इसमें दिया हुआ है HDMI VJ और AVI ठीक है तो चलिए अब इसको CP में संबल करते हैं तो यह देख पा रहे हैं यह NVMe का slot बना हुआ है और यहां पर थोला समय आपको दिखा देता है उसको side करके यह यह यहां पर एक यह strats लगा हुआ है तो इस पर एक screw है screw को खोल लेते हैं कि यह NVMe का देख पा रहे हैं यहां एक यह cut बना हुआ है और ठीक उसी प्रकार से यह cut यहां भी बना हुआ है तो इस cut में इसको जो है बहुत ही असान तरीके साथ डाल लेना है ठीक है यह चला गया है और जो screw को ले थे वो screw को इसमें screwdriver में लगा लेते हैं और इसको असल करके यहां तो ग्राफिक काट का जो slot होता है यह ग्राफिक काट का slot है तो इसको हम ग्राफिक काट को यहां लगा देते हैं तो यह अपना ग्राफिक काट है इसको लगा देते हैं यहां पर यह wire जो खोले थे, यह wire को लगा देते हैं, CPU fan का wire है, बहुत ही असान तरीके से यह भी लग गया है, अब यह जो port यहां निकला है, यह एक screw यहां उपर से लगाना पड़ेगा, तो यह आपको दिखा देता हूं, यह screw हमने जो है, यह यहां पर यह लगा दिया है, ठीक है, अब हमको यहां पर लगाना है, यह hardix को, यह hardix है, 4 TV का hardix है, इसको हम यहां लगा देते हैं, अब हार्डिक्स का कनेक्शन कर देते हैं, यह hardix का यह power cable, और यह जो है, उसका data cable, यह हमारा connection कर लिए है, अब इसको जो है, एक बार power button press करते हैं, अब आपको screen में ले चलता हूँ, और यह जो है, booting के लिए बिल्कुल भी तैयार है, और यह जो friends, booting के लिए हमने pen drive लगाया हुआ है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यह देख पा रहे हैं, अपना pen drive लगा हुआ है, और उसी सही यह भी boot हो रहा है, अब यह my computer right click manage, disk management, और यह जो आप देख पा रहे हैं, यह जो है, दिखा रहा है, यह है अपना 4TB का hard X, देख को right click करके, new simple, value, next, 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 finish. अब my computer में double click, तो यहाँ आप देख पा रहे हैं, यह अपना NVMe है, जो की 232 GB दिखा रहा है, और यह जो है अपना 3.63 TB, देख पा रहे हैं, यह जो अपना hard X है, तो operating के लिए यह हो गया, और storage के लिए, यह अपना, यह हो गया, बहुत बढ़िया, तो friends, वीडियो अच्छा लगा हो, तो like, share, comment जैरूर कीजिएगा, अगले बार फिर मिलेंगे, नहा कुछ जानकरे के साथ, नहा कुछ ultimate के साथ, तब तक friends, जैहिंद.